हेलो बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 14.1 का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। इस क्वेश्चन को हम इस वीडियो में डायरेक्ट मेथड से करेंगे। इसके दो अदर मेथड भी बनाऊंगा, स्टेप डेविएशन और एज्यूम मीन मेथड भी, ठीक है। आप तीनों में से कोई भी मेथड चूज करके आप क्वेश्चन कर सकते हो, बट ध्यान दो, अगर एग्जाम में आपसे पूछ ले कि ये क्वेश्चन है, आप इसको एज्यूम मीन मेथड से कीजिए या स्टेप डेविएशन से कीजिए, तो आपको उसी मेथड को फॉलो करना है, तभी आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। अब दूसरी बात आती है, कुछ न्यू बुक्स में हमें स्टेटमेंट ये दे रखी है, कुछ ओल्ड बुक्स में हमें स्टेटमेंट दे रखी है 100 से 120, 120 से 140, इस तरीके से। तो इसकी वीडियो भी आपको मिल जाएगी ओल्ड वीडियोज में, प्लेलिस्ट में आप देख सकते हो ओल्ड, ओल्ड बुक का क्वेश्चन भी, ठीक है। इसको देखते हैं हम डायरेक्ट मेथड से कैसे करेंगे। क्वेश्चन देखो, consider the following distribution of daily wages of 50 workers of a factory. Find the mean in daily wages of workers of the factory by using appropriate method. यहां पे क्या है, एक फैक्ट्री के 50 वर्कर्स की डेली वेजेस, डेली हर रोज मिलने वाली तनख्वाह या सैलरी का हमारे पास यहां पे रिकॉर्ड मेंशन है। हमें क्या करना है, मीन वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है उनकी डेली वेजेस की। तो कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखो, हमें डेली वेजेस दे रखी है, वो इंटरवल की फॉर्म में दे रखी है बच्चों, ठीक है। और हमें फ्रीक्वेंसी जो दे रखी है वो ये है हमारी नंबर ऑफ वर्कर्स की। सबसे पहले हमें क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, एक्सआई। एक्सआई कैसे निकलता है, जो भी इंटरवल दे रखा है उसकी मिड वैल्यू, या फिर इस वैल्यू और इस वैल्यू को ऐड करो और 2 से डिवाइड कर लो। वैसे सिंपल क्या होता है, इनकी मिड वैल्यू देख लो। 500 और 520 के बीच में क्या आएगा, 510। तो यहां पे क्या आ गया हमारा 510। 520 और 540 के बीच में क्या आएगा, 530। यहां पे क्या आएगा हमारा 550, फिर क्या आएगा हमारा 570, और फिर क्या आएगा हमारा 590। लिख दी वैल्यूज। दूसरा क्या होता है, डायरेक्ट मेथड। फॉर्मूला लिखेंगे हम, डायरेक्ट मेथड। इसके अंदर X bar is equal to किसके होता है हमारा, sigma F I X I divided by sigma F I के। मतलब अब हमें चाहिए एफ आई एक्स आई की मल्टीप्लीकेशन, तो यहां पे निकालते हैं भाई एफ आई एक्स आई, इसकी और इसकी मल्टीप्लाई, एक जीरो है एज इट इज रखेंगे, 12 की और 51 की हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होता है हमारा 612। फिर zero as it is, 5 3 की हम 14 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये होता है हमारा 742। फिर 0 8 की और 55 की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया 440, ये आ गया। 6 की हम क्या करेंगे मल्टीप्लीकेशन यहां पे करेंगे, ये हमारा आ जाएगा 440, 0 भी आएगी साथ में। 6 की इससे मल्टीप्लाई करेंगे, 0 हमारी एज इट इज, 6 की 57 से मल्टीप्लाई करो तो क्या आ जाएगा 342।
फिर टेन की मल्टीप्लाई करेंगे, सिंपल है, तो ये हमारा आ जाएगा फिफ्टी नाइन हंड्रेड। आ गई बात समझ में। अब हमें क्या चाहिए बच्चों, इनका सम चाहिए, तो sigma F I X I is equal to किसके आ जाएगा, इनका सम कर लेते हैं एक बार वीडियो पॉज करके। तो इनका सम आ गया मेरा जो है वो आ गया twenty seven thousand two hundred sixty. Denominator में क्या चाहिए हमें, समेशन ऑफ एफ आई चाहिए। ये हमारे पास एफ आई है बच्चों, इनका सम निकाल लेते हैं, sigma F I is equal to, उसको सिग्मा भी बोलते हैं, समेशन भी बोलते हैं, कहीं कंफ्यूज हो जाओ सर ये क्या बोल रहे हो आप। इनका सम जो अगर आएगा वो हमारे पास वो आ रहा है फिफ्टी। अब करते हैं simplify, X bar is equal to summation of F I X I क्या है twenty seven thousand two hundred sixty divided by fifty. एक जीरो से एक जीरो कट गई, फाइव से डिवाइड करो इसको, फाइव से डिवाइड करेंगे तो X bar is equal to five five जा ट्वेंटी फाइव, फिर ट्वेंटी टू हो गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी सिक्स हो गया, फिर फाइव फाइव जा, फिर वन बचेगा तो वन के साथ जीरो लेंगे तो पॉइंट आ जाएगा, फाइव टू जा टेन, तो क्या आ गया five forty five point two rupees. This is the mean wages. Daily wages का मीन जो आया है वो कितना आ गया फाइव फोर्टी फाइव रुपीज टू पैसे, टू नहीं मतलब ट्वेंटी बोला जाता है। कुछ बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर मैं यहां जीरो लगा दूं, सर आया तो टू है, आपने टू जीरो क्यों लिखा, वो टू डेसिमल के लिए लेंगे तो हम जीरो लगाते हैं। आ गई बात समझ में? डायरेक्ट मेथड से समझ में आ गया क्वेश्चन किस तरीके से करना है। दूसरा मेथड नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा मैं। अपने चैनल को सपोर्ट कीजिए, नेक्सा क्लासेज को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.